कम मेहनत के और कम देखभाल के अगर आप अपनी बगिया को सुंदर सुंदर फूलों से सजाना चाहते हैं तो ये ऑप्शन आपके लिए बहुत ही अच्छा होगा। Portulaca का प्लांट, जिसे नानो क्लॉक, दसबजिया, ऑफ़िस टाइम कई नामों से जाना जाता है, ये पौधा आप अपनी बगिया में अभी शामिल कर सकते हैं। वाइट, पिंक, येलो, रेड कई सारे इसमें कलर्स भी मिलेंगे आपको। वैसे तो नर्सरी में भी आपको इसके छोटे-छोटे प्लांट मिल जाएँगे, लेकिन अगर आपको अपने पड़ोस में या किसी रिलेटिव के यहाँ इसकी छोटी सी भी कटिंग मिल जाती है तो ये बहुत अच्छा समय है इसे लगाने का। और अगर आपके पास पहले से ही ये पौधा है, सर्दियों में ये डोरमेंसी पीरियड में चला जाता है, तो इस समय इसकी हालत बहुत ख़राब हो चुकी होगी। क्योंकि ये समर प्लांट है तो इसका फ्लावरिंग सीजन आने वाला है। नमस्कार, हमारे Gardening Pleasures चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में आप जानेंगे कि Portulaca Plant में ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावरिंग पाने के लिए हमें इस समय कौन-कौन से काम करने हैं, कौन सा फर्टिलाइज़र ऐड करना है। ये देखिए, मेरा भी ये पुराना ही प्लांट है और नवंबर लास्ट में मैंने इसकी कटिंग कर दी थी। अगर आप अभी तक इसकी कटिंग नहीं कर पाए हैं तो इस समय इसकी कटिंग कर दीजिए और जितनी भी इसमें खराब और पुरानी पत्तियाँ स्टेम है उन सबको निकाल कर अलग कर दीजिए। इस तरह से कमज़ोर ब्रांचेज जो भी हैं उन सबको निकाल कर अलग कर देंगे। अगर प्लांट ज़्यादा पुराना है और पॉट में जड़ें इसकी ज़्यादा फैल गई हैं तो आप इस समय रिपोर्टिंग भी कर सकते हैं। सारी ख़राब ब्रांचेज निकालने के बाद हमें क्या करना है, क्योंकि इसकी पतली पतली बहुत सारी ब्रांचेज पूरे पॉट में फैली हुई होती हैं, तो इस तरह का कोई फॉर्क या पतली चीज़ से इसकी अच्छी तरह से चारों तरफ से गुड़ाई कर देंगे। सॉलिड फर्टिलाइज़र देने के लिए स्पेस बहुत कम होता है इसमें, तो नया पौधा लगाते समय इसमें हम कम से कम 40% तक वर्मी कंपोस्ट या गोबर की खाद मिला लेंगे और इसके बाद हम यूज करेंगे इसमें लिक्विड फर्टिलाइज़र। ये जो चीज़ खाद के रूप में हम आज देने वाले हैं इसमें, इसे डालने से पहले ये जानना ज़रूरी है कि इसे कब, कितनी मात्रा में और कैसे देना है। ये है चाय की पत्ती, जिसे हम दो तरीके से पौधे में प्रयोग कर सकते हैं। एक तो चाय बनाने के बाद जो पत्ती निकलती है उसको अच्छी तरह से 3 से 4 बार आप साफ पानी से धुल लें और धुलने के बाद इसे अच्छी तरह से सुखा लें, तब यूज करें इसका। क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि जब प्रयोग की हुई चाय की पत्ती को हम पौधों में डालते हैं और अगर उसमें थोड़ा सा भी दूध का अंश हो बच गया है या फिर अच्छे से सूख नहीं पाती है तो फंगस का खतरा हो सकता है। तो यूज की हुई चाय की पत्ती को आप अच्छी तरह से सुखा लें और धुल लें। इसके बाद 6 इंच के पॉट में आप 2 चम्मच तक इसे प्रयोग कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको सुखाने में थोड़ा सा झंझट लग रहा है तो आप नॉर्मल 2 चम्मच चाय की पत्ती को 1 गिलास पानी में उबालकर 4 से 5 घंटे के लिए छोड़ दें और जब ये पूरी तरह से ठंडा हो जाए तो इसमें बराबर मात्रा में पानी मिलाकर एक गिलास पत्ती सहित बिना छाने हुए एक पॉट में डाल दीजिए और फिर देखिए आप पंद्रह दिन बाद ही इसमें काफ़ी अच्छी ग्रोथ शुरू हो जाएगी। चाय पत्ती डालने के आठ दस दिन बाद इसमें पानी में भिगोकर वर्मी कंपोस्ट डाल दें। उसके बाद फिर से आप बीस दिन में चाय की पत्ती रिपीट कर सकते हैं। पोर्टुलाका में सिर्फ ये दो चीज़ें देने के बाद आप देखेंगे इस सीज़न में आपके प्लांट में कितने अच्छे और ढेर सारे फूल आते हैं। इस तरह केयर करते हुए जब आपका प्लांट फूलों से भर जाए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you.